Hey guys, welcome to my channel That Glam Girl और आज इस वीडियो में हम लोग बिसकस करेंगे कि जो मोल्स होते हैं यानि कि चहरे पर जो तिल हो जाते हैं उससे किस तरीके से आप प्रिवेंट कर सकते हैं यानि कि फ्यूजर में आपको तिल नहीं हो और इसके लाद में आपको ताश शेयर करूगी जो आपने काफी सारे क्वेश्शन मुझसे तिल रिमुवल के रिलेटर पूछे ते उसका आंसर चली देख लेते हैं पहले जो मोल्स होते हैं यानि कि तिल होते हैं वो आपके फेस पर क्यों होते हैं तो guys जो तिल होते हैं उसके reason सबसे बड़ा होता है यह कि जब आप sun में जाते हैं यानि कि धूप में जाते हैं तो जो आपकी skin है वो जुलस जाती है यानि कि खराब हो जाती है आपके skin के self थोड़े खराब हो नहीं जाते हैं उस area पर आपके तिल हो जाते हैं तो अगर आपक कब धूप में निकलना पड़ सकता है और कब आपनी sunscreen भूल सकते हैं तो गाई sunscreen ज़रूर apply करें हमेशा धूप में जाने से पहले और अगर तीन घंटे तक आप धूप में है तो अच्छे sunscreen पूरे face पर, neck पर, back पर, arms पर अच्छे से apply कर ले इससे future में आपके moles नहीं हो यानि क तिल नहीं हो आपके face पर, आपके skin protected रहे और हट तीन घंटे बाद आपको आपकी sunscreen फिर से reapply करनी चाहिए Sunscreen के लिए मैं आपको recommend करूँगी, आप apply कर सकते हैं Lotus Herbal UV Screen Matte Gel Sunscreen इसे आप ले सकते हैं, इसमें है STF 50 of PA++++ और ये बहुत ही अच्छा होता है आपको sun rays से protect करने के लिए So guys, अब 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 लग शब दहीं, लोगों के सबसे जाधा asked questions पर कि एक मोल यानि की तिल को रिमूव करने के लिए permanent remedy क्या है तो guys, जितना मैंने research किया है, आप लोगों की बहुत सारी रिक्वेस्ट आइती है वीडियो बनाने के लिए इसलिए मैं आप लोगों के साथ ही वीडियो बना रही हूँ मैंने काफी साही जगाओं पर research किया और मुझे ही पता चला कि मोल्स के लिए कोई भी homemade remedy नहीं है जो कि आपने मोल्स को रिमूफ करने के लिए वीडियो इसे रूस कर सकें जिससे आपके मोल्स यादे क कयाने की तिल हट सकें मोल्स हट सकते हैं laser से बर वो भी 100 ौ शौर नहीं होता कि आपके सारे मोल्स हट जाएंगी या पर्मेनृटल हट जाएंगे तो वो भी बहुत साथ पैसे waste वाले टिकनीक है जिससे आपना money तो वेस्ट कर लेंगे पर वो definitely 100% guarantee नहीं देते हैं कि वो आपके moles को हटाएंगे तो guys अब बात रहेंगे कि आप अपने बच्चे में moles सा करेंगे क्या तो guys just learn to embrace yourself यानि कि तो guys आप ये भी समझ सकते हैं कि आप सबस्क्राइब ब्यूटिफुल हैं जैसा आपको कुदरत ने बनाया है बगवान ने बनाया है हर कोई पॉरसम डिफरेंट होता है इस वर्ड में तो guys वैसा आप लोग है न सीकि अपनी नाच्छल ब्यूटी में ही कुछ चाहिए क्योंकि जो आपकी अच्छल नाच्छल ब्यूटी है जिसमें चाहे तिल हो चाहे कुछ भी हो आप लोग खुद आपको दिखाएंगे नहीं कि मेरे फेस पर इतने तिल है कोई नोटिस नहीं करेगा क्योंकि तिल मेरे फेस पर भी है मेरे खुद के फेस पर चार से पांच तिल है मेरे अराउंट पूरे फेस पर पर गाईस मैं उस चीज़ को लेके डिप्रेस्ट या साड तो नहीं होती ना तो आपको भी करनी है आप जैसे है वैसे ही बीटिफुल रही है अगर आप confident रहेंगे अपनी skin में अपनी body में या फिर अपनी skin tone में अपने फेस पर जो आपके features है उससे तो guys आप लोगों को बड़ी से बड़ी चो ताकत होती है वो नहीं हरा सकती यानि कि जो आपका बड़े से बड़े लोग होते हैं जो आपका confidence put down करने के कोशिश करते हैं वो नहीं कर सकते तो guys इस चोटी सी चीज को लेके इतना दिराज नहीं होई है कि तिल आपके face से रिमूव नहीं होएंगे उसी तरीके से confidently wear कीजिए जैसे कि मैं करती हूँ आप देख लीजे मेरी काफी सारी videos में almost 70% videos में without makeup आती हूँ आप लोग के सामने तो guys इस चीज आप लोग भी कर सकते हो अभी मैंने makeup किया हुए क्योंकि मैंने आप लोग के लिए makeup वीडियो शूट किया तो उसके जस्ट बाद में ये वीडियो शूट कर रही हूँ so guys I hope you like this video और अगर आप girls या फिर ladies चीज समझेंगे कि आप खुद में ही जैसे हैं वैसे beautiful है अगर आप अपनी skin and body का ध्यान रखेंगे तो इससे चीज कोई चीज नहीं है जो आप लोग अपने लिए कर सकते हैं so guys इस video को like करें मेरे चानल को ज़रूर subscribe करें अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो और अगर आप लोग चाहते हैं आप समय से किसी एक परसंगा नहीं मेरी आने वाले वीडियो में लूँ तो क्या करना इस वीडियो को like मेरे चानल को subscribe bell button को click कर के नीचे comment करने दन और इसे मैं आप समय से किसी एक परसंगा नहीं मेरी आने वाले वीडियो में लूँगी आज इसका नहीं मेरी वीडियो में लूँगी वो है स्वाती दत्त so shout out to you girl so guys I hope you like this video and I'll see you guys in my next video bye guys